Welcome back to Nisha's Rainbow. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का Nisha's Rainbow में। तो कलाकारी देखी मेरी, चलिए अब सीरियस नोट पे आते हैं और फटाफट बना रही हूँ मैं डिनर। और डिनर में आज है कुछ स्पेशल आपके लिए। आलू के पराठे तो आपने बहुत से खाए होंगे, लेकिन आज मैं आपको आलू और पालक के पराठे बता रही हूँ। बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही डिलीशियस और बहुत टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज बिल्कुल छोटे-छोटे बारीक चंक्स कर लिए हैं और वो किया है मैंने अपने मैनुअल चॉपर में। थोड़े से मिर्ची भी ले ली है और इसमें लहसुन अदरक ज़रूर डाल लीजिएगा और थोड़ा सा हींग। हींग का आ, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और ये इस तरह से डाइजेस्टिव भी थोड़ा सा हो जाता है। और थोड़ी सी मिर्च इसमें बची हुई थी, उसके साथ में मैं पालक को यहाँ पे छोटे-छोटे पीसेस कर ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा छोटे पीसेस नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं इसको चलाने वाली हूँ मैनुअल चॉपर में, जिससे कि ये अच्छे से बारीक चंक्स हो जाए और ये हम अपनी आलू में इसको ऐड करेंगे। तो जब आलू में इसको ऐड करेंगे तो हमारा मसाला बहुत अच्छा बनने वाला है। तो चलिए बस ये देखिए आपके सामने दो मिनट का काम है, बस फटाफट से ये हो जाना है। और उसके बाद इनको ऐड करूँगी मैं आलू में। तो आलू मैंने पहले से बॉईल करके रख लिया है और उसको अभी देखिए आपके सामने मैं फ्राई करूँ। तो देखिए यहाँ पे प्याज हमारी लाल होने के बाद हमने बेसिक मसाले मिला लिए हैं। और दोस्तों मेरी बात मानिएगा तो धनिया पाउडर, अमचूर थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में डालिएगा। और यहाँ पे जो आलू मैंने बॉईल करके रखे हुए थे उनको मैश करके डाल रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा इसको हमें मैश अपने हाथों से नहीं करना है क्योंकि पोटैटो मैशर है, जिससे कि ये इवनली अच्छे से हो जाएगा। तो चलिए इसको फटाफट से फ्राई करते हैं और जब हम इसको भून लेंगे अच्छे से, थोड़ा सा सोंधा सा टेस्ट आ जाएगा, तब हम इसमें पालक मिलाएंगे। और पालक के बाद आप इसमें नमक डाल करके और बस दस से पाँच मिनट चला लीजिए, क्योंकि पालक को बहुत ज़्यादा आपको गलाने की या वैसे करने की ज़रूरत नहीं है। पालक तो आप सैलड में कच्ची भी खा सकते हैं, तो ऐसा नहीं है कि आपको इसको बिल्कुल पका देना है या बिल्कुल काला बना देना है, ऐसा नहीं है। बहुत अच्छा, रियली बहुत अच्छा टेस्ट था। और लास्ट में आ, ये देखिए नमक यहाँ पे डाल दिया है तो जो थोड़ा बहुत इसमें कच्चापन होगा ना, वो निकल जाएगा और बहुत अच्छे आपके पराठे बनेंगे। और लास्ट में जो स्पेशल टचअप है चाट मसाला, वो मत भूलिएगा, <laughs> उसको भी डाल दीजिएगा। बिल्कुल मस्त चटकारेदार चटपटे पराठे आपके बनेंगे और इन पराठों को आप चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ एंजॉय कर सकते हैं ठंडियों में और चाहे तो सुबह के ब्रेकफास्ट में या रात के डिनर में कभी भी खाइए, मन खुश हो जाएगा। और अगर दोपहर में खा रहे हैं तो दही ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है, मेरे कहने पे। तो <laughs> चलिए अब ये आलू रखूँगी मैं, थोड़ी सी ठंडी हो जाए, अभी बहुत गर्म है तो जिससे कि ये भरने लायक हो जाए। हाँ एक मिस्टेक हो गई गाइज़ मेरे से, क्योंकि मैंने ना शाम को ही आटा लगा कर रख दिया था और आटा डाल दिया फ्रिज में। अभी वो इतना टाइट हो गया है कि मेरे से बन नहीं रहा था। फिर मैंने थोड़ी मेहनत करी इसके साथ और अभी बन रहा है, लेकिन थोड़े से पराठे फट रहे थे शुरू में, बट फिर से इसको दो बार मैंने गूँथा है आटे को अच्छे से पानी डाल के, फिर जा कर के ये हुआ है सही। तो ये वाली मिस्टेक मत करिएगा। आलू अगर आपकी फ्रेश है, आलू एक बार को आपकी फ्रिज में रखी हुई वाली आप यूज़ करोगे ना, वो चल जाएगा। बट आलू फ्रेश है और आटा आपने पहले लगा के रख लिया है तो वो गड़बड़ हो जाएगा। तो आटा हाथ के हाथ फटाफट लगा करके तब बनाइए, बहुत अच्छे बनेंगे पराठे आपके। और इसको ना आप सैंडविचेस में भी ट्राई कर सकते हैं और आप इनकी पैटीज़ बना करके ना बर्गर वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छे हैं। और बच्चों, बच्चे जो पालक नहीं खाते हैं ना, उनको भी आप इसके थ्रू खिला सकते हैं, तो उनको पता नहीं लगने वाला है। और मेरे यहाँ ही बच्चों को ऐसा लग रहा था कि जैसे मम्मा ने इसमें धनिया बहुत ज़्यादा डाल दी है, लेकिन पालक जब बताया तो <laughs> बच्चे भी हैरान रह गए, यार मम्मा बहुत यमी लग रहा है। और इसको आप ग्रीन चटनी, क्योंकि अभी तो ठंड का मौसम आ गया है, आ, कच्चे वाले टमाटर हों और मस्त धनिया हो, खूब सारा लहसुन और थोड़ी सी मिर्च और नमक तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही होगा, तो बहुत अच्छे आपके पराठे बनेंगे और सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो भाई मेरे पराठे तो बहुत अच्छे बने थे। और ये पहला पराठा मैंने डाल दिया है सेकने के लिए, और मैं किसी काम में बिज़ी हो गई तो मेरा पराठा जल गया। तो <laughs> ये जल गया तो मैं हस्बैंड से एक कहानी बताने लगी, वो मेरे पास ही खड़े हुए थे, तो हम लोग कुछ बातें डिस्कस कर रहे थे किचन में ही। तो ये वाला टाइम ऐसा है ना कि बहुत गर्मी तो लगती नहीं किचन में, आप आराम से बैठ के दिन भर की बातें भी वहाँ कर सकते हो। तो मैं मिस्टर हस्बैंड को बता रही थी कि शादी के पहले हमारे यहाँ एक पूजा हुई थी, मतलब मेरी शादी के जस्ट पहले नहीं, बहुत पहले। तो मैं थी और मेरी बड़ी वाली भाभी थी, तो हम दोनों बना रहे थे पूड़ियाँ या कुछ बना रहे थे स्टफिंग वाला, और वो ना बिल्कुल फट जा रहा था उसमें तेल में डालने के बाद। गुजिया थी या क्या था I don't know, मुझे याद नहीं है, भाभी से पूछूंगी मैं। तो उसमें क्या हुआ कि हम दोनों सोचते रहे कि चलो हम इसको छान के, और मम्मी तो बैठी थी पूजा में, मम्मी को पता नहीं चलेगा, हम इधर कांड करके निकल जाते हैं। और हुआ क्या कि <laughs> उसको हमने जैसे ही छन्नी में डाला, और छन्नी थी बाय the way plastic की, तो जो बड़ी वाली छन्नी होती है ना, तो ऐसा ऐसी कोई ज़रूरत पड़ती नहीं थी, कभी कभी उसको मम्मा यूज़ करती थी चटनी वगैरह बनाने में। और हमने उसको डाला और वो तेल पूरा आर पार हो गया और छन्नी गायब हो गई। मैंने कहा ये छन्नी कहाँ गई, मतलब बीच वाला जो उसका जाल वाला पोर्शन होता है ना, वो पूरा ही मेल्ट हो गया। ओ my God, हम दोनों के हाथ पैर फूल गए। मैंने उठा के उसको फेंका ऊपर, दुछत्ती थी उस पर। मैंने कहा भैया मम्मी को ना पता चले, और मम्मी बाद में उसको ढूंढ रही हैं। पूजा ख़त्म हो गई दो चार दिन बाद, मम्मी का ध्यान गया होगा, अब वो ढूंढ रही उनकी छन्नी ना मिल रही, और हमारी इतनी हिम्मत नहीं थी कि हम बता दें, डर लग रहा था मम्मी डांटेंगी बहुत। तो <laughs> बाद में पता चला तो मम्मी ने फिर डांट तो खैर हमें खानी ही थी, चाहे उस समय खाते या बाद में, बट चलिए कोई नहीं। देखिए ये सब क्या होते हैं, एक्सपीरियंसेस होते हैं ना लाइफ के, इनको आप शेयर करिए बच्चों से या इनको कभी बैठ के खुद याद करिए तो हंसी आती है कि यार बचपना वाकई एकदम अनोखा ही होता है, मज़ा आता है अब याद करके चीज़ों को। उस समय तो लगता था जैसे कि कितना बड़ा गलती हो गया है ये, लेकिन सच में हम अपनी लाइफ में अपनी गलतियों से, अपनी अच्छाइयों से, अपनी बुराइयों से, चीज़ों से सीखते हैं। हर एक घटना जो भी होती है वो लाइफ में एक्सपीरियंस को ऐड करती है। तो कम से कम उसके बाद मुझे और भाभी को दोनों को ये सबक तो मिल गया कि प्लास्टिक की छन्नी में चाय या दूध के अलावा कुछ और नहीं छानना चाहिए। <laughs> चलिए ये तो हो गई बातें, क्योंकि मैं बातें करने पे आती हूँ तो मुझे बहुत पुराने पुराने किस्से याद आते हैं यार, क्या करूँ। आपके साथ भी ऐसा होता है? देखिए ये वाला पराठा अच्छा सा बन रहा है, थोड़ा सा मैंने ध्यान दे दिया, अदरवाइज़ ये भी जल जाता। तो उसके लिए मिस्टर हस्बैंड कह रहे कि चलो एक काम करो, ये वाला मुझे दे देना जो जल गया था ना। मैंने कहा मैं कितने जले पराठे खाऊंगी यार, तो कह रहे <laughs> कह रहे कि नहीं तो मुझे दे देना, इसमें घी मत लगाओ। हालांकि हम दोनों ने उसको शेयर करके खाया। यार स्टफिंग अच्छी है तो पराठा तो अच्छा ही लगेगा, हल्का सा जल गया कोई बात नहीं है, ये तो चलता रहता है। तो बताइएगा दोस्तों मेरे पराठे कैसे लगे। आप खा तो सकते नहीं हैं, लेकिन हाँ बना के ज़रूर खा सकते हैं। तो कोशिश करिए, कोशिश नहीं करिए, डेफिनेटली बनाइए यार, उठिए किचन में जाइए, आलू बॉयल करिए, थोड़ी सी पालक काटिए, लहसुन मिर्च अदरक सब कुछ फटाफट डाल के गर्मा गर्म पराठे तैयार हैं। तो यहाँ पे हो रही है हमारी प्लेटिंग और बच्चों की प्लेट सर्व कर रहे हैं, तो बच्चों को चटनी और सॉस दोनों दे दिया। हम मैंने तो स्पेशली इसको केवल चटनी से खाया है, मुझे मीठी वाली ये सॉस वॉस ना बहुत पसंद नहीं आती, या तो मैं प्लेन खा लेती हूँ या तो मुझे ग्रीन चटनी अच्छी लगती है। तो चलिए प्लेट मेरी अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइएगा और कमेंट सेक्शन में आकर के लाइक कर आ, बताना, वहाँ पे है लाइक अलग से करना है, ओके।
ये नेक्स्ट डे इवनिंग का टाइम है गाइस और ये वही आलू मेरी स्टफिंग बची थी तो उसका मैंने क्या किया, इवनिंग में चाय के साथ में बना लिए सैंडविचेस। तो ये भी बहुत अच्छे बने हैं। <laughs> एक्चुअली खुमारी नहीं उतर रही थी इसकी। Welcome back to Nisha's Rainbow दोस्तों। गुड इवनिंग सर जी। चाय के साथ हम लोग अभी चाय पी रहे हैं हमारा, और टाइम क्या हुआ देखिए, पौने नौ। पौने नौ, इतना लेट। लोगों के यहाँ डिनर हो जाता है, हमारा चाय का टाइम है, क्योंकि सर जी इतना लेट आते ही हैं, तो फिर नहाना धोना सैनिटाइजेशन इसमें टाइम जाता ही है। फिर जो है हमारा होता है नाश्ता पानी।
हेलो
और ये हमारे
छोटे नवाब।
छोटे नवाब हैं
और ये भी सबसे छोटे नवाब।
और इनके दांत आजकल टूटने पे पड़े हुए हैं, चल रहे हैं। आकरो आकरो, ये वाला टूटने वाला है, देखते हैं कब टूटता है।
अय्या टूट गए।
हम्म, देखते हैं कब तक टूटता है।
और मैं हूँ छोटे नवाब और ये है छोटे नवाब के छोटे नवाब।
तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर लीजिए और पहली बार है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में। Till then take care and bye bye everyone. अपना अपनों का ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए। इसी के साथ शुभ रात्रि।